नमस्कार, BYJU'S IAS Hindi चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम लोग 9 सितंबर 2021 के दैनिक क्विज की चर्चा करेंगे, जो कि आपके आगामी परीक्षा के दृष्टिकोण से लाभदायक सिद्ध हो सकता है। तो आइए एक एक करके देखते हैं। पहला प्रश्न है न्यूनतम समर्थन मूल्य के संदर्भ में। तो यहाँ पर एमएसपी के संदर्भ में बात की जा रही है। तो निम्नलिखित कथनों में से कौन सा से सही है? यानी पहला कथन है एलपीजी सुधारों के कारण कृषि पर पड़ने वाले प्रभाव को कम करने के लिए केंद्र द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में पहली बार न्यूनतम समर्थन मूल्य पेश किया गया था। क्या यह कथन सत्य है? जैसा कि अब देखिए यहां पर सबसे पहली बात तो आ गई एलपीजी सुधारों के लिए। तो जो एलपीजी सुधार के कारण कृषि पर पड़ने वाला प्रभाव, यहां पर यह बात यहीं से आपको इसका उत्तर मिल जाएगा कि यह कथन असत्य है, क्योंकि यह हरित क्रांति के समय में ही न्यूनतम समर्थन मूल्य को लाने की बात की गई थी। कृषि में समस्याएं थीं, लोगों को उचित उसका लाभ नहीं मिल रहा था, तो ऐसे में यह कथन असत्य हो जाता है। अब दूसरा है, सरकार प्रत्येक फसल मौसम की शुरुआत में न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा करती है। यह एकदम सही बात है। साल में दो बार रबी और जो खरीफ की फसलें के स्टार्टिंग में यह की जाती है और न्यूनतम समर्थन मूल्य के लिए कोई कानूनी ढांचा मौजूद नहीं है। यह भी कथन एकदम सत्य है। तो अतः उत्तर इसमें होगा दो और तीन, यानी बी होगा। तो आइए इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या होता है। तो यह समर्थन मूल्य वह समर्थन न्यूनतम मूल्य होता है जिस पर सरकार किसानों द्वारा बेचे जाने वाले अनाज की पूरी मात्रा खरीदने के लिए तैयार रहती है। अब इसका मतलब क्या हुआ? यानी इसका मतलब यह हुआ कि न्यूनतम समर्थन मूल्य भारत सरकार जो है तय करती है। एक उदाहरण के तौर पर हम लोग देखते हैं, यदि धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हजार रुपया प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है तो कोई व्यापारी किसी किसान से इक्कीस सौ रुपये में खरीद सकता है, लेकिन इसे उन्नीस सौ पचहत्तर रुपये में नहीं खरीद सकता। तो यह बात समझ में आई। तो यह ध्यान रखेंगे कि यह कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की संस्तुति पर साल में दो बार रबी और खरीफ फसल के लिए की जाती है और यह ऐलान फसलों की बुआई से पहले किया जाता है। और भारत सरकार इसमें जो है तेईस वस्तुएं इसके अंतर्गत आती हैं और दो हज़ार नौ से कृषि लागत और मूल्य आयोग की सिफारिश पर इसे तय किया गया था। तो इस तरह से यह कब शुरू हुई थी व्यवस्था? तो भारत में सबसे पहले साल 1966-67 में गेहूं के न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा की गई थी। तब देश में हरित क्रांति की शुरुआत हुई थी, क्योंकि अनाज की तंगी से जूझ रहा था देश में कृषि उत्पादन बढ़ाना सबसे प्रमुख लक्ष्य हो गया था। तो यह सारे बिंदु हैं और इससे संबंधित यहाँ पर देखा जाए जो खबर आई हुई है तो सरकार ने 2022-23 के लिए देख रहे हैं ना 40 रुपए की बढ़ोतरी हुई है। इसी तरह से यहाँ पर देख रहे हैं बारले में 35 रुपए की, सबसे पहला क्या है गेहूं में, तो यानी 100% रिटर्न कॉस्ट प्रोडक्शन हो रहा है, इसमें 60% रिटर्न कॉस्ट प्रोडक्शन हो रहा है। अब यहाँ पर इस चित्र के माध्यम से ही आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। यहीं पर अगर हम यहाँ पर ये देख सकते हैं लेंटिल के लिए भी है ग्राम 130 रुपए बढ़ोतरी हुई है। यहाँ पर मसूर दालों में 400 रुपए की बढ़ोतरी हुई है। अब इससे आपको बहुत आसानी हो जाएगी। जैसे देखिए वीट में क्या है, पहले 1975 था, अब इसे बढ़ाकर 2015 कर दिया गया रुपया। तो अब इसका मतलब कितना हुआ, 1008 इसकी जो प्रोडक्शन हुई, यानी 100% रिटर्न मिल रहा है और इंक्रीज एमएसपी जो है 40 है। इस तरह से देखिए 60%, 74%, 100% रेपसीड एंड मस्टर्ड में भी मिल रहा है। तो इससे भी आप बहुत आसानी से देख सकते हैं, क्योंकि इस तरह के आंकड़े प्रीलिम परीक्षाओं में अक्सर आया करते हैं। और यह खबर थी, तो द हिंदू में आई हुई खबर है कि सरकार ने जो है मंजूरी दे दी है और वह बढ़ा दिया है, रबी सीजन की यह है, ये ध्यान रखेंगे। अब बढ़ते हैं, दूसरा महत्वपूर्ण प्रश्न है, थेरुकूथू यह नुक्कड़ नाटक का एक रूप है, किस राज्य में प्रचलित है? तो जैसा कि इसके नाम से ही आपको दिख रहा है थेरुकूथू, तो थेरुकूथू स्ट्रीट थिएटर भी इसको बोलते हैं। जैसा कि नाम से ही संकेत दिख रहा है कि यह नुक्कड़ गलियों में प्रदर्शन किए जाने वाला थिएटर का एक लोकप्रिय रूप है। और यह कहाँ, चेन्नई के यानी पूर्व में मद्रास के क्षेत्रों में यह बहुत प्रचलित है। तो यह ऑपरेटिव रूप केरल की कथकली से थोड़ा प्रभावित है। और थेरुकूथू हालांकि शौकिया अभिनेताओं द्वारा किया जाता है, जो प्रदर्शन में भाग लेने में सक्षम होने के लिए मंडली का एक छोटा सा वित्तीय योगदान भी देते हैं। और इसमें जो कहानियों पर जो ये आधारित होता है, तो जैसे पुराणों की बात की जाती है, इसमें महाभारत रामायण से ली गई हैं, गाने इसमें प्रमुख हैं, जबकि अधिक संवाद इसमें तात्कालिक हैं। मंडली में 15 से 20 कम से कम मान के चलिए कि कलाकार होते हैं। इसमें एक गायक और छोटे ऑर्केस्ट्रा के वाद्य यंत्र भी होते हैं, जिसमें ड्रम, पाइप और झांझ शामिल होता है। तो आधुनिक धुन कर्नाटक यानी दक्षिण भारत का जो शास्त्रीय संगीत है, राग है, वहां से लिया गया है। लेकिन अगर इसमें उत्तर की बात की जाए तो यह चेन्नई में प्रचलित है, तो यह उत्तर आपका तमिलनाडु होगा। तो इस तरह की यहां पर देखिए द हिंदू में आया हुआ है ये थेरुकूथू टेक्स सेंटर स्टेज, तो इसी से हमने इसको लिया है। तीसरा प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा प्रदूषक सीमेंट उद्योगों से उत्सर्जित होते हैं? अभिकरणीय पदार्थ जिसे पर्टिकुलेट मैटर कहते हैं, carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide. तो यह चारों इसमें इसके अंतर्गत आएंगे। दोस्तों सीमेंट उद्योग के बारे में कहा जाता है कि अगर सीमेंट उद्योग एक देश होता तो चीन और अमेरिका के बाद सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन इससे होता है, यानी इससे प्रदूषण फैलता है। ये देख रहे हैं सीमेंट कैसे बनता है, यहाँ पर CO2 का निष्करण हो रहा है, यहाँ क्लिंकर है, ये बहुत बड़ा जो है प्रदूषक के रूप में इसे जाना जाता है और यह 1400 डिग्री सेल्सियस पर भट्टी में इसे बनाया जाता है। तो यह जो है कह सकते हैं कि इसकी जो बनाने की प्रक्रिया है, इसमें चिकनी मिट्टी उत्खनन किया जाता है, पिसे हुए कच्चे माल को अन्य लौह अयस्क या राख जैसी सामग्री के साथ इसे मिलाया जाता है और इसे साढ़े चौदह सौ डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है। तो इस तरह गर्म होकर सामग्री में कैल्शियम ऑक्साइड और CO2 में टूट जाती है। तो इसमें रासायनिक क्रिया होती है। तो इस तरह से कहा जाता है कि एक टन सीमेंट के उत्पादन में लगभग आधा टन CO2 उत्सर्जित होता है और पिसा हुआ जिप्सम, चूना पत्थर के साथ क्लिंकर मिश्रित होता है। तो सीमेंट को कंक्रीट कंपनियों के पास भेजा जाता है। तो इस तरह से यह इससे संबंधित खबर आई है द हिंदू में, इसी को आधार मानते हुए इस प्रश्न को लिया गया है। अब बढ़ते हैं दोस्तों, चौथा प्रश्न है प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता अभियान योजना के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह योजना देश के केवल ग्रामीण क्षेत्रों में लागू है। तो अब योजना का जो क्रियान्वयन ग्रामीण विकास मंत्रालय के समग्र पर्यवेक्षण में किया जाएगा। अब देखिए यहां से प्रश्न ही सीधे सीधे आपको क्या इसमें दिख रहा है, डिजिटल साक्षरता मिशन, यानी कि ग्रामीण क्षेत्र के लोगों को ई साक्षर बनाना है जो कि साक्षर नहीं है। 2014 की बात है, भारत सरकार ने जब सर्वे किया तो मात्र 6% लोग इंटरनेट या जो है इस तरह की सुविधाओं का प्रयोग कर रहे थे। तो ऐसे में 2015 में घोषणा की गई कि हर परिवार के एक सदस्य को डिजिटल साक्षर बनाना है और यह इलेक्ट्रॉनिक मंत्रालय के अधीन। तो यहाँ पर यह कथन असत्य हो जाता है। तो पहला ही सही है, तो केवल एक उत्तर इसमें होगा। तो यहाँ पर हमने प्रधानमंत्री ग्रामीण डिजिटल साक्षरता, यह डिजिटल इंडिया का ही अंग है। तो इस अभियान के अंतर्गत ग्रामीण नागरिकों को डिजिटली साक्षर बनाना है और यह 14 से 60 वर्ष आयु के बीच होनी चाहिए और वह भारतीय होना चाहिए और 40% ग्रामीण लोगों की पहचान कर प्रत्येक परिवार के एक सदस्य को डिजिटल रूप से साक्षर बनाया जाएगा। तो यह भी ध्यान रखेंगे, इलेक्ट्रॉनिक मंत्रालय की देखरेख में इसे लागू किया जाएगा। कक्षा 9 से 12वीं छात्र को भी जहां पर इंटरनेट की सुविधाएं नहीं, कंप्यूटर उपलब्ध नहीं, उन्हें भी प्रशिक्षित किया जाएगा। और यह जो है यहाँ पर हिंदू में ही आई हुई है, तो उसमें यह राजीव चंद्रशेखर ने कहा है कि C S Cs have emerge as the enabler for digital literacy. तो यह जो है मिनिस्ट्री आप देख रहे हैं ना, आईटी इंडस्ट्री, तो इसी से यह संबंधित लिया है। अब बात करते हैं विगत वर्ष में आए हुए प्रश्न की। तो जो संघ लोक सेवा आयोग 2015 में आया हुआ प्रश्न है कि भारत के सांस्कृतिक इतिहास के संदर्भ में पंचायतन शब्द किसे निर्दिष्ट करता है, यानी पंचायतन शब्द का अर्थ क्या है कि ग्राम के ज्येष्ठ जनों की एक सभा है, या धार्मिक संप्रदाय है, या मंदिर निर्माण की एक शैली है, या प्रशासनिक अधिकारी है। तो इसमें जो उत्तर होगा वह मंदिर निर्माण की एक शैली है। ये ध्यान रखेंगे, पंचायतन मंदिर निर्माण की एक शैली है जिसमें एक केंद्रीय मंदिर चार सहायक मंदिरों से घिरा होता है। खजुराहो का कंदरिया महादेव मंदिर, भुवनेश्वर का लिंगराज मंदिर इस शैली के प्रमुख उदाहरण माने जा सकते हैं। और आज बात करते हैं Fact of the Day की। कपड़ा क्षेत्र के लिए उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना, जिसे पीएलआई योजना भी कहते हैं, तो सरकार ने 10,683 करोड़ टेक्सटाइल पीएलआई प्लान, यानी जो उत्पादन से जुड़ी प्रोत्साहन योजना में कपड़ा क्षेत्र के लिए आवंटित किया है। तो यह जो है घरेलू निर्माण को बढ़ावा देने, जो पहले तो थोड़ा सा इसमें पीएलआई योजना के बारे में जान लीजिए कि यह है क्या। तो यह घरेलू निर्माण को बढ़ावा देने और आयात बिलों में कटौती करने के केंद्र सरकार ने 2020 में मार्च में एक ऐसी योजना को शुरू किया है जिसका उद्देश्य घरेलू इकाइयों में निर्मित उत्पादों से बढ़ती बिक्री पर कंपनियों को प्रोत्साहन देना, यानी भारत में दुकान स्थापित करने के लिए विदेशी कंपनियों को आमंत्रित करने के अलावा इस योजना का उद्देश्य स्थानीय कंपनियों को मौजूदा विनिर्माण इकाइयों को स्थापित करना या विस्तार करना है। और यह योजना पांच वर्ष को की अवधि के लिए स्वीकृत की गई है। नगद प्रोत्साहन देगी। सभी सनराइज या महत्वपूर्ण क्षेत्रों को इसमें शामिल किया जाना है और इसके अंतर्गत 10 क्षेत्रों को पीएलआई योजना के तहत रखा गया है। तो यानी 10 क्षेत्रों में खाद्य प्रसंस्करण, दूरसंचार, इलेक्ट्रॉनिक्स, वस्त्र, इस विशेष इस्पात, ऑटोमोबाइल, ऑटो कंपोनेंट्स, सौर फोटोवोल्टिक मॉड्यूल, एयर कंडीशनर, एलईडी जैसे व्हाइट गुड्स शामिल भी हैं। तो इस तरह से यह 10 क्षेत्रों में से एक क्षेत्र क्या है? कपड़ा क्षेत्र है। तो इसके लिए भी सरकार ने दस हजार छह सौ तिरासी करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। और सरकार के अनुसार इस कदम से गुजरात, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, पंजाब, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना जैसे राज्यों पर सकारात्मक प्रभाव पड़ेगा। चूंकि टेक्सटाइल कपड़ा यानी कॉटन यहाँ पर यह मेन हब माना जाता है और इस तरह से पांच साल की अवधि के दौरान इस क्षेत्र में उन्नीस हजार करोड़ रुपए से अधिक के निवेश की उम्मीद है। तो इस योजना के तहत तीन लाख करोड़ रुपए से भी अधिक का संचाई कारोबार होगा और इस क्षेत्र या क्षेत्र में साढ़े सात लाख से भी अधिक लोगों के लिए अतिरिक्त रोजगारों के साथ साथ सहायक गतिविधियों के लिए भी कई लाख रोजगार भी सृजित होंगे। तो इस तरह से यह योजना उत्पादन लिंग प्रोत्साहन जो पीएलआई योजना है बहुत ही महत्वपूर्ण और महत्वाकांक्षी योजना है। इस तरह से आज यहीं पर समाप्त होता है। फिर हम लोग मिलेंगे अगले दिन नए क्वेश्चन के साथ, और आशा करता हूं कि आज का भी वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और दोस्तों अच्छा लगे तो please like, share, subscribe and bell icon दबाना ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।